Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डिस्चार्ज ऑफ द पेशेंट। तो हॉस्पिटल डिस्चार्ज क्या होता है, ये वो पॉइंट होता है कि जब एक हॉस्पिटल केयर की जो नीड होती है पर्सन को वो ख़त्म हो जाती है, लेकिन जो उसकी केयर है वो चलती रहती है और वो उस केयर के साथ किसी भी प्राइमरी कम्युनिटी या डोमेस्टिक एनवायरनमेंट में उसको ले जाया जाता है। हॉस्पिटल डिस्चार्ज जो है वो कोई एंड पॉइंट नहीं होता, लेकिन उसके साथ क्या क्या होते हैं, मल्टीपल ट्रांजिशंस जो है वो खुल जाती है पेशेंट की हेल्थ केयर जर्नी की। ठीक है, अब हम देखते हैं डेफिनेशन क्या होती है डिस्चार्ज की। Discharge of a patient means departure of patient from the hospital. It is also known as dismissal of patient from the hospital. मतलब जब एक पेशेंट हॉस्पिटल से घर चला जाता है और उसका ट्रीटमेंट जो है सुपरविजन ट्रीटमेंट की डॉक्टर्स की देखरेख में रहना और जो नर्सेज उसकी केयर करें, वो जो जो सिचुएशन होती है, वो जो उसकी कंडीशन होती है वो ठीक हो जाती है, जिसके बाद क्या है पेशेंट अपने घर चला जाता है, वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो जाता है। ठीक है, अब पर्पसेस क्या क्या होते हैं डिस्चार्ज के, तो सबसे पहले होता है कि हमें ये ध्यान रखना होता है कि जो केयर है वो कंटिन्यू में रहे। ठीक है, उसके बाद एक सेफ और इफ़ेक्टिव जो है इन्वायरमेंट जो है पेशेंट को मिले और जो भी उसके जो भी वेलबींग्स हैं और जो भी उसके क्लोथिंग थी वो हम पेशेंट को रिटर्न कर दें वापस से एकदम इफ़ेक्टिवली और सेफली। उसके पे बाद क्या है कि पेशेंट को हेल्प करना है हमें एडजस्ट होने में हॉस्पिटल से जाने के बाद होम इन्वायरमेंट में। मतलब हॉस्पिटल का इन्वायरमेंट और घर का इन्वायरमेंट दोनों बहुत अलग-अलग होते हैं। तो जब पेशेंट डिस्चार्ज होता है और वो जो जब होम में अपने घर में जाके रहता है तो उसका एडजस्टमेंट, उसको वहाँ पे एडजस्ट होना, सारी चीज़ें खुद से करना, उसके लिए जो है हमें पेशेंट को हेल्प करनी होती है। उसके बाद हमें इंश्योर करना होता है कि पेशेंट को जो है सब पता हो, उसकी कंडीशन क्या है अभी, क्या उसके फॉलोअप विजिट्स हैं, कि उसको कब दोबारा चेकअप कराने के लिए आना है, या फिर उसको किसी रेफरल जो हेल्थ केयर एजेंसी है वहाँ पे जाने की क्या करना है, सारी चीज़ें हमें पेशेंट को बता देनी होती है, इन्फॉर्म कर देनी होती है। अब इसके बाद आता है टाइप्स ऑफ डिस्चार्ज, कि डिस्चार्ज कितने टाइप के होते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जब भी डिस्चार्ज होता है ना पेशेंट का, तो उसमें डॉक्टर, नर्स, पेशेंट और उसकी फैमिली सब मिलके काम करते हैं ताकि पेशेंट को जो है हम उसके घर भेज सकें, हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करा सकें। जो डिस्चार्ज होता है वो डिपेंड करता है पेशेंट की कंडीशन पे या फिर पेशेंट और उसकी फैमिली मेम्बर्स के डिसीजन पे। कई बार ऐसा होता है कि अकॉर्डिंग टू डॉक्टर्स क्या होता है कि पेशेंट की कंडीशन ठीक होती है, लेकिन उसके फैमिली मेम्बर्स और कहते हैं कि नहीं आप अभी इसको रखो क्योंकि इसको ज़रूरत है, ये घर जाके जो है अच्छे से मेडिकेशन नहीं कर लेगा, अपनी मेडिसिन्स नहीं लेगा। तो उस केस में क्या होता है कि हम जो है एक दो दिन के लिए और पेशेंट को ही हॉस्पिटल में रखते हैं। या फिर कई बार ऐसा हो जाता है कि डॉक्टर्स कहते हैं कि नहीं अभी पेशेंट को ज़रूरत है हॉस्पिटल में रखने की, लेकिन पेशेंट और फैमिली मेम्बर्स दोनों ही एग्री नहीं करते हैं, जिस केस में हमें पेशेंट को जो है डिस्चार्ज करना पड़ता है। तो वो चीज़ होती है कि पेशेंट की कंडीशन पे भी और उसके डिसीज़न, उसके और उसकी फैमिली के डिसीज़न पे भी डिपेंड करता है। उसके बाद बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं, पेशेंट की कंडीशन, इमोशनल फैक्टर, फाइनेंशियल और बाकी सारे कई चीज़ें होती हैं। उसके बाद डिस्चार्ज के टाइम पे हमें ऑर्डर जो है देखना होता है फिजिशियन का रिटर्न फॉर्म में, उसी के हिसाब से डिस्चार्ज होता है।
अब हम बात करते हैं टाइप्स की, तो ये होता है plan discharge, LAMA, parole, abscond, referral और डिस्चार्ज ऑन रिक्वेस्ट। सबसे पहले आता है प्लान डिस्चार्ज। प्लान डिस्चार्ज में क्या होता है कि जो थेरेपेटिक ट्रीटमेंट था एक पेशेंट की, जो एक्चुअल मैनेजमेंट थी वो कंप्लीट हो चुकी है और अब जो पेशेंट है उसको सुपरविजन में रहने की ज़रूरत नहीं है कि हाँ डॉक्टर्स उसकी देख रेख करें, नर्स उसकी केयर करें, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। वो अपने जाके घर पे रह सकता है, उसके घर पे भी जो उसकी कंडीशन है, उसका जो ट्रीटमेंट है वो ठीक से हो सकता है। तो इसको कहते हैं प्लान डिस्चार्ज की जब एक मैनेजमेंट कंप्लीट हो जाता है तो हम उसको डिस्चार्ज दे देते हैं। उसके बाद आता है LAMA, leave against medical request. ठीक है, इसमें क्या होता है कि डॉक्टर्स जो हैं वो एक्सप्लेन कर देते हैं पेशेंट को भी और उसके फैमिली मेम्बर्स को भी कि अगर आप पेशेंट को हॉस्पिटल से लेके जाओगे तो उसकी लाइफ को रिस्क हो सकता है, लेकिन तब भी पेशेंट और फैमिली मेम्बर्स कहते हैं कि नहीं, हमें अपने पेशेंट को जो है नहीं रखना है यहाँ पे आपके हॉस्पिटल में, किसी और हॉस्पिटल में लेके जाना है या घर पे लेके जाना है, तो वो केसेस आते हैं लामा के अंदर। ठीक है, लामा के अंदर क्या होता है कि हम पेशेंट को या फिर उसके रिलेटिव से हम जो है एक डिक्लेरेशन, मतलब एक पूरा साइन करा लेते हैं लिखवा के कि वो अपनी मर्ज़ी से जा रहे हैं और जो है हॉस्पिटल ने उनको सारी जो भी रिस्क हो सकते हैं वो सारे उनको इन्फॉर्म कर दिए हैं और एक डिस्चार्ज समरी जो है हॉस्पिटल प्रोवाइड कर देगा पेशेंट को या फिर उसके रिलेटिव्स को। उसके बाद आता है पैरोल। पैरोल जो है ये साइक्रेट्रिक जो पेशेंट होते हैं उनके लिए होता है। इन पेशेंट को अप्रूवल मिलता है अपने घर जाने के लिए दो से तीन या फिर चार दिन तक का, जिसमें क्या हुआ अगर उसके बाद भी पेशेंट वापस नहीं आता है, मतलब दो तीन दिन के लिए या चार दिन के लिए इसको पैरोल दिया गया है और उसके बाद वो हॉस्पिटल नहीं आ रहा है, तो डिस्चार्ज का जो भी प्रोसीजर है वो हॉस्पिटल के प्रोटोकॉल और प्रोसेस मतलब पॉलिसी जो है उसके अकॉर्डिंग किया जाता है। उसके बाद आता है रेफरल। रेफरल में क्या होता है कि जब भी पेशेंट को जो है शिफ्ट किया जाता है एक यूनिट से दूसरे में या फिर एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल में आगे की मैनेजमेंट या फिर हम कह सकते हैं आगे के ट्रीटमेंट के लिए, तो वो होता है referral. Last is discharge on request. इस डिस्चार्ज में क्या होता है कि ट्रीटमेंट कंप्लीट नहीं हुआ है लेकिन पेशेंट को जो है हॉस्पिटल से ले जा रहे हैं, लेकिन पेशेंट को कोई भी डेंजर डेंजर नहीं है, ठीक है, पेशेंट को कोई भी रिस्क नहीं है उसकी लाइफ को लेके कुछ भी, तो इस केस में हम डिस्चार्ज ऑन रिक्वेस्ट देते हैं। लामा में और डिस्चार्ज ऑन रिक्वेस्ट में यही डिफरेंस है कि लामा में पेशेंट की कंडीशन को रिस्क होता है, पेशेंट की लाइफ को रिस्क होता है, क्रिटिकल कंडीशन होती है, और डिस्चार्ज ऑन रिक्वेस्ट में पेशेंट जो है उसको कोई ज़्यादा रिस्क नहीं होता लेकिन उसका ट्रीटमेंट कंप्लीट नहीं होता है।